एक तरफ जहां कोलकाता कांड को लेकर के ममता सरकार की जम करके किरकिरी हो रही है, ममता बनर्जी का जमकर विरोध देखने को मिल रहा है, तो ऐसे में एक बार फिर से ममता बनर्जी को बड़ा झटका लगा है। बता दें कि TMC में ही ममता बनर्जी के खिलाफ बगावत के सुर उठने शुरू हो चुके हैं। कई सारे दिग्गज नेता हैं जो कि ममता बनर्जी के इस मनमानी से परेशान हो चुके हैं और अब अपने पदों से इस्तीफा देते हुए नजर आ रहे हैं। दरअसल आपको बता दें कि TMC को असम में बड़ा झटका लगा है। यहां पर पार्टी के अध्यक्ष विपुन बोहरा ने पद से इस्तीफा दे दिया है। उन्होंने अपना इस्तीफा पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव अभिषेक बनर्जी के नाम लिखा है। इस दौरान उन्होंने यह आरोप लगाया कि उनके प्रयासों के बावजूद उन्हें ममता बनर्जी और खुद अभिषेक बनर्जी से मिलने का मौका नहीं दिया गया। इतना ही नहीं, यहां पर बोहरा ने यह तक कह दिया कि उन्होंने ममता बनर्जी को कई दफा कई सारे सुझाव दिए, लेकिन यहां पर ममता बनर्जी ने उनके एक भी सुझावों पर अमल नहीं किया। यानी कि विपुन बोरा के इस बयान से साफ ये दिखाई पड़ता है कि कैसे यहां पर TMC में एक छत्र राज ममता बनर्जी का है। ममता बनर्जी किसी की बात नहीं सुनती और किसी के सुझावों पर ध्यान भी नहीं देती। आपको बता दें, दरअसल विपुन बोहरा जो हैं वो असम से TMC के प्रेसिडेंट रहे। ऐसे में उन्होंने असम में TMC के लिए क्या चीजें जरूरी हैं और TMC को कैसे असम में ढलना चाहिए, इन तमाम चीजों को लेकर के सुझाव दिए। क्योंकि यहां पर विपुन वोहरा का यह कहना है कि असम की जनता ये चाहती है, ये जानती है कि TMC जो है वो पश्चिम बंगाल की पार्टी है, वो असम की पार्टी नहीं है। ऐसे में विपुन वोहरा ने यह कहा था कि यहां पर ममता दीदी को काम करना चाहिए, यहां के लोगों के लिए काम करना चाहिए, जिससे असम की जनता को यह लगे कि ये उनकी भी पार्टी है। लेकिन ममता बनर्जी ने ऐसा कुछ खास ध्यान नहीं दिया। आपको बता दें, दरअसल विपुन वोहरा ने अपने इस्तीफे में यह लिखा है कि असम में TMC की बहुत संभावनाएं हैं। हालांकि कई दफा सामने आने वाले मुद्दों ने हमारी प्रगति में बाधा डाली है, जिसने TMC को पश्चिम बंगाल की एक क्षेत्रीय पार्टी के रूप में देखना भी शामिल है। और इस धारणा का मुकाबला करने के लिए हमने कई सुझाव दिए, जैसे कि राष्ट्रीय स्तर पर एक असमिया नेता की आवश्यकता, टॉलीगंज में भारत रत्न डॉक्टर भूपेन हजारिका के निवास की एक विरासत स्थल घोषित करना और कूच बिहार में मधुपुर सत्र को एक सांस्कृतिक केंद्र में बदलना। लेकिन इन पर कोई काम नहीं किया गया। इन चिंताओं को दूर करने के लिए पिछड़े डेढ़ साल से आपसे और हमारी मुख्यमंत्री ममता बनर्जी से मिलने का समय लेने में लगातार प्रयासों के बावजूद मैं असफल रहा। यानी कि यहां पर विपुन का यह भी कहना है कि ना तो ममता बनर्जी ने उन्हें मिलने का समय दिया और ना ही पार्टी के जो महासचिव है अभिषेक बनर्जी, उन्होंने भी उनसे मिलने का समय नहीं दिया।
अब ऐसे में उन्होंने ये भी दावा किया कि पूर्वोत्तर राज्य के लोग इसे पश्चिम बंगाल की क्षेत्रीय पार्टी मानते हैं और इसे अपनी पार्टी के रूप में स्वीकार करने को तैयार नहीं है। उन्होंने ये भी दावा किया कि ये पिछले काफी समय से ममता बनर्जी से मिलने में असफल रहे। महासचिव जो कि पार्टी के हैं अभिषेक बनर्जी, उनको लिखे पत्र में उन्होंने कहा है कि पूर्व राज्यसभा सदस्य ने कहा कि उन्होंने असम में TMC की स्वीकार्य बनाने के लिए पार्टी सुप्रीमो और पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी को कई सुझाव दिए, लेकिन उस पर अमल नहीं किया गया। एक बार आप भी सुनिए कि आखिर इस्तीफा देने के बाद विपुन वोरा ने क्या कुछ कहा है।
You see, first uh, in 2022, I was uh, in Congress and I resigned Congress and joined TMC only because that I was very much impressed with the uh, uncompromising leadership of Mamata Banerjee. The way Mamata Banerjee had been fighting against BJP in West Bengal, and she has uh, uh, very successful in stopping uh, BJP in West Bengal. So uh, I uh, thought that in the same way, from the platform of P- um, TMC, we also in Assam, we can also uh, intensify the fight against the BJP, and we can also stop BJP in Assam. So with this motive, sole motive, uh, I have joined TMC. But in the subsequent days, I have the experience that while uh, moving from every nook and corner of Assam, I am um, convinced that the people of Assam are very much um, uh, not inclined, are not inclined at all to accept TMC in Assam. The people uh, is viewing TMC in a way that it is a regional party of Bengal. So why should we accept a regional party of another state in our own state? So the people, no doubt people have very deep respect for Mamata Banerjee, but the TMC party, people of Assam, they do not want to accept the TMC. That is why I have decided, if the people do not accept it, then how we can intensify the fight against BJP from TMC platform? So this is the ground reality. This is the ground reality, and then I decided that if I continue in TMC, only I will get no result, only this is wastage of my time and energy. And rather, uh, I decided that I should, since the people of Assam, they do not want, they do not wa- want to accept TMC. So therefore, I decided uh, in honoring the sentiment of people of Assam, I decided to resign from TMC.
आपको बता दें, हालांकि जिस तरीके से विपुन वोरा ने यहां पर असम को लेकर के ममता बनर्जी को ढेर सारे सुझाव दिए, लेकिन इसके बावजूद ममता बनर्जी की राहें और TMC के लिए राहें असम में आसान नहीं होने वाली, क्योंकि वहां पर मुख्यमंत्री हिमंता बिस्वा सरमा, जो कि BJP के कद्दावर लीडर के तौर पर भी जाने जाते हैं, उनकी एक खास पहचान देखने को मिलती है और यहां पर उनकी लोकप्रियता भी काफी ज्यादा संख्या में लोगों के बीच में देखने को मिलती है। उनकी लोकप्रियता सिर्फ असम तक ही सीमित नहीं है, बल्कि अगर हम देश भर में बात करें तो हिमंता बिस्वा सरमा की जो लोकप्रियता है वो युवाओं के साथ साथ तमाम वर्गों के लोगों में देखने को मिलती है। और शायद ये लोकप्रियता अगर हम ममता बनर्जी के बारे में देखें तो उनकी जगह लेता हुआ नजर नहीं आता। और हिमंता बिस्वा सरमा जब से असम के मुख्यमंत्री बने हैं, उन्होंने कई सारी चीजों को लेकर के काम किया है। उन्होंने विभिन्न जातियों को लेकर के, विभिन्न समुदायों को लेकर के काम किया है, जिसकी वजह से असम में जनता उनसे ज्यादा कनेक्टेड है। अभी हाल ही में असम की बात करें तो वहां पर बाढ़ की सिचुएशन भी काफी ज्यादा भयानक रूप से देखने को मिली थी। ऐसे में हिमंता बिस्वा सरमा ने वहां का जो लीड है काफी अच्छे तरीके से संभाला था और बाढ़ से जो जनता परेशान थी उन्हें काफी ज्यादा राहत भी मिली थी। अब ऐसे में इन तमाम चीजों को विपुन वोहरा जो है वो करीब से देख रहे थे और उन्होंने ममता बनर्जी को इन तमाम चीजों को लेकर के उन्हें समझाने का प्रयास किया। सबसे बड़ी बात ये कि असम में TMC का कोई भी असमिया लीडर नहीं है, यानी कि वहां का एक क्षेत्रीय नेता नहीं है जो कि TMC के लिए एक बड़ी प्रॉब्लम खड़ा करने वाला है। और इस चीज को ममता बनर्जी सुनने के लिए तैयार नहीं है। यानी कि कोलकाता को लेकर के जो पूरे देश में गहमा गहमी का माहौल देखने को मिल रहा है, BJP हो या Congress हो, इस वक्त ममता बनर्जी के विरोध में खड़ी नजर आ रही है और लगातार प्रदर्शन का जो सिलसिला है वो देखने को मिल रहा है। आम जनता सड़कों पर उतरी है, छात्र सड़कों पर उतरे हैं, डॉक्टर्स भी लगातार प्रोटेस्ट कर रहे हैं। अब दूसरी ओर TMC पार्टी के जो नेता हैं वो भी ममता बनर्जी के साथ यहां पर बगावत के सुर मिलाते हुए नजर आ रहे हैं और सीधे तौर पर जब उन्हें ममता बनर्जी का समर्थन करना चाहिए, सहयोग करना चाहिए, तो यहां पर वो ममता बनर्जी को आईना दिखा रहे हैं कि कैसे ममता बनर्जी सिर्फ अपनी बात सुनती हैं, जो उन्हें अच्छा लगता है, जो उन्हें उचित लगता है वही वो करती हैं, ना कि वो समाज को ध्यान में रखती हैं और ना ही अपने पार्टी के लीडर्स की बातों को सुनने का कोई यहां पर तवज्जो देती हैं, ना ही उनकी बातों को सुनती हैं, जो कि आने वाले समय में ममता बनर्जी के लिए मुश्किलें खड़ी कर सकता है। जिस हिसाब से TMC के एक एक दिग्गज लीडर जो हैं उनके खिलाफ बगावत करने पर उतारू हो चुके हैं। फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर के आपकी क्या राय है, हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।